आपकी सबसे जो कीमती चीज़ है, आपकी जो सबसे बड़ी पावर है, जो आपकी स्ट्रेंथ है, वो आपका वोट है। आप इन गालम गलोच, लड़ने झगड़ने और एक बंदे को मारने तक हद से पहुंचने से पहले मेरे ख्याल से आपको ये सोचना चाहिए कि ये सियासी लीडर भी पक्का किसी एक पार्टी में नहीं रहते हैं। ये आज एक पार्टी में, कल दूसरी पार्टी में चले जाते हैं। लेकिन आप एक बंदे को जान से मारने तक चले गए हो, ये बहुत गलत है। मेरे ख्याल से इस चीज़ को देखने के लिए पुलिस जो है वो काफ़ी है और पुलिस का ये मामला है, पुलिस की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, उनको ये देखना चाहिए था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं MB Pakistan और मैं हूं मोहम्मद बिलाल। बात करते हैं जी hamza shahbaz sharif का लाहौर में जलसा हुआ और hamza shahbaz sharif साहब जो हैं उनके ऊपर जूता पड़ गया। वो जूता मारने वाला शख्स कौन था, किसने मारा, वो जूता मारने वाले शख्स बच गया या इस दुनिया से ही चला गया, उसके साथ क्या हुआ, ये सारी तफसील बताऊंगा मैं आज आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि मज़ीद वीडियोस हम आप तक पहुंचाते रहें। नाज़रीन, hamza shahbaz sharif साहब का लाहौर में जलसा हुआ और hamza shahbaz sharif साहब के ऊपर जूता फेंका गया। जब वो तकरीर कर रहे थे अवाम के साथ, इंतहाई जोशीले अंदाज़ में अवाम को मुखातिब थे, तो उनके ऊपर जूता पड़ गया जी। उनको जूता जब वो मारा गया, मारने की कोशिश की गई या जूता फेंका गया, ये एक अलग बात है। लेकिन जिस तरह से उस शख्स के साथ ट्रीट किया गया, ये आप वीडियो मनाजिर देख सकते हैं, जिस तरह से उस शख्स को ट्रीट किया जा रहा है, उसके साथ बिहेवियर किया जा रहा है और जिस तरह से उसको घौंसे मुक्के मारे जा रहे हैं, और मेरे ख्याल से इतने घौंसे मुक्के मारने के बाद मैं नहीं समझता या आप नहीं समझते होंगे, यकीनन कोई भी नहीं समझता होगा कि वो शख्स बच सकता हो। सबसे पहले तो ये मैं कहना चाहूँगा कि उस शख्स ने गलत किया, जो भी शख्स था, और हमें सबको इसकी मजम्मत करनी चाहिए। और पुलिस इदारे हमारे जितने भी अदालतें हैं, कोर्ट्स हैं, वो इस चीज़ को देखने के लिए उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और I think यही उनकी टॉप रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन चीज़ों को देखना होता है। क्योंकि हमारे सियासी लीडर्स जहाँ पे तकरीर कर रहे होते हैं, जलसे में शरीक होते हैं, तो ज़ाहिर है उनको सिक्योरिटी चाहिए होती है और उनकी जान को भी ख़तरा होता है। मुख्तलिफ़ जो पार्टीज़ के लोग होते हैं, हमें नहीं पता कि वो पीपल्स पार्टी का बंदा है या पीटीआई का बंदा है या पीएमएलएन का बंदा है, तो कोई भी शख्स हो सकता है वहाँ पे और कोई भी नुकसान पहुँचा सकता है। इसलिए वहाँ पे सिक्योरिटी होती है, पुलिस भी होती है और ये लोग जो है वो इन पॉलिटिशियंस की हिफाजत करने के लिए वहाँ पे मामूर होते हैं। <clears throat> लेकिन जिस तरह से उस शख्स को ट्रीट किया जा रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था ये मनाजिर देख के कि शायद एक गुस्ताख़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदा जो होता है ना, उसको जिस तरह से पकड़ा जा रहा होता है और जिस तरह से उसको मारा जा रहा होता है, शायद कुछ इस तरह से इस बंदे के साथ सलूक किया जा रहा है जिसने जूता फेंका जी hamza shahbaz sharif साहब के ऊपर। तो खैर, जूता मारने वाले शख्स को मैं ये कहूँगा कि आपने बहुत गलत किया, ऐसी हरकत बिल्कुल नहीं करनी चाहिए थी। ख्वाह आपका किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ है, ख्वाह पीटीआई के हैं, पीपल्स पार्टी के हैं या पीएमएलएन के ही आप बंदे हैं, जिस भी पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, आपने बहुत गलत किया और इसको देखने के लिए पुलिस जो है वो मेरे ख्याल से उनकी टॉप प्रायोरिटी है। लेकिन जिस जिस तरह से लोगों ने यह अदालत लगाई, लोगों ने इसको घौंसे मुक्के मारे, आपको पता है पाकिस्तान है तो यहाँ पे हर बंदे की अपनी एक अदालत है, हर बंदा एक अपनी अदालत रखता है। आपको याद होगा जब कभी भी हिस्ट्री के अंदर पाकिस्तान की तारीख़ में कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं तो हर बंदा जो है वो अपनी अदालत लगा लेता है और उस बंदे को, उस बंदे के साथ जिस तरह से सलूक किया जाता है तो मेरे ख्याल से अदालत या पुलिस तक पहुंचने से पहले ही सम टाइम तो ऐसा भी देखा गया कि उस बंदे को जो है उस दुनिया फ़ानी से रुखसत कर दिया जाता है। तो ये मनाज़िर देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि शायद <clears throat> इस शख्स का बचना मुश्किल होगा या ये अल्लाह जानता है कि वो शख्स बच गया या इस दुनिया से ही चला गया, जिस तरह से उसके साथ सलूक किया गया। तो मैं ये कहना चाहूँगा उन आवाम को, आ, उन सीधे साधे लोगों के साथ जो कि इतना जुनून रखते हैं, इतना पैशन रखते हैं इन सियासी लीडर्स के लिए, आ, जो खैर एक साल तो या दो साल तो एक पार्टी के साथ होते हैं और दूसरे साल कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो चार साल भी गुजर, नहीं गुजारते हैं और दूसरी पार्टी में शामिल हो जाते हैं। इसकी ज़िंदा मिसाल आपके सामने पीटीआई के कितने लीडर्स ऐसे थे, पीटीआई के कितने ऐसे वर्कर्स थे, ऐसे कितने सीनियर लीडरशिप थी जो कि आप पीटीआई के साथ मौजूद नहीं हैं, जो कभी ऐसा लगता था कि शायद इमरान खान साहब का कभी भी साथ नहीं छोड़ने वाले और वो आज इमरान खान के साथ मौजूद नहीं हैं। इसी तरह पीएमएलएन के कितने लोग पीटीआई में आए, पीटीआई के कितने लोग पीएमएलएन में गए या पीपल्स पार्टी में गए, या पीपल्स पार्टी के कई लोग देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए और पीएमएलएन में गए। आप सिंपल मिसाल राजा रियाज साहब की ले लें, पहले वो पीपल्स पार्टी में थे और पीछे वो पीटीआई में शामिल हो गया, अब वो पीएमएलएन में वापस चले गए हैं। तो ये सियासी जो लीडर्स हैं ना, प्लीज़ खुदारा ये आम आवाम से मेरी रिक्वेस्ट है कि इन पर कभी ट्रस्ट मत करें। इनकी मिसाल ऐसे ही है जैसे क्रिकेट के खिलाड़ी होते हैं। देखिए पाकिस्तान और इंडिया की कितनी राइवलरी चलती है, पाकिस्तानी और इंडियन पब्लिक जो है आपस में कितना लड़ते हैं, एक दूसरे को गालम गलोच करते हैं, एक दूसरे के साथ माँ बहन बेटी की इज़्ज़त को भी उछालते हुए एक दूसरे को गालियों की जो है वो बौछार कर देते हैं और इन खिलाड़ियों के लिए लड़ते हैं। लेकिन यही वो प्लेयर्स जो आपको ग्राउंड्स में लड़ते नज़र आते हैं, यही वो प्लेयर्स आपको ऑफ the ground जो है वो ऑफ the field जो है वो एक दूसरे के साथ खाना खाते, हंसी मजाक करते भी मिलते हैं। और मेरे ख्याल से पाकिस्तान और इंडिया के जो प्लेयर्स हैं उनकी जितनी दोस्ती है शायद वो किसी और टीमों की दोस्ती नहीं होगी। तो जितने हम आवाम जो है वो इन प्लेयर्स के लिए पागल होते हैं, इतने ही पागल मेरे ख्याल से कुछ लोग सियासी लीडर्स के लिए भी होते हैं। कोई कह रहा है मैं इमरान खान का फॉलोअर्स हूँ, इमरान खान के लिए दिलो जान। मैं कल वो सर्वे कर रहा था और कुछ लोग ऐसा कह रहे थे कि जान अल्लाह ताला की और वोट इमरान खान का। मैं बिल्कुल जो है वो इस चीज़ से इत्तेफाक नहीं करता। मेरे ख्याल से हमें इतनी जज्बाती और इतने जोशीले नहीं होना जाना हो जाना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि मेरा मैं इमरान खान के ख़िलाफ़ हूँ, बल्कि मैं ये कह रहा हूँ कि ऐसा नहीं कहना चाहिए हमें। हमें कहते हैं जोश में होश भी होना चाहिए, आपको जोश में होश भी होना चाहिए। और आपको आपकी सबसे जो कीमती चीज़ है, आपकी जो सबसे बड़ी पावर है, जो आपकी स्ट्रेंथ है, वो आपका वोट है। आप इन गालम गलोच, लड़ने झगड़ने और एक बंदे को मारने तक हद से पहुंचने से पहले मेरे ख्याल से आपको ये सोचना चाहिए कि ये सियासी लीडर भी पक्का किसी एक पार्टी में नहीं रहते हैं। ये आज एक पार्टी में, कल दूसरी पार्टी में चले जाते हैं, लेकिन आप एक बंदे को जान से मारने तक चले गए हो, ये बहुत गलत है। मेरे ख्याल से इस चीज़ को देखने के लिए पुलिस जो है वो काफ़ी है और पुलिस का ये मामला है, पुलिस की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, उनको ये देखना चाहिए था और पूरे पाकिस्तान की इसकी मजम्मत करनी चाहिए। किसी भी सियासी लीडर के ऊपर जूता नहीं फेंकना चाहिए, ख्वाह कोई भी बंदा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, किसी के ऊपर भी किसी शख्स को ये आ, वो मजाज नहीं है इस चीज़ का कि वो उसके ऊपर जूता फेंकेगा या उसको डिसरिस्पेक्ट करेगा आम आवाम के सामने, ख्वाह उसका किसी भी पार्टी के साथ क्या ताल्लुक़ है। तो मेरे ख्याल से आम आवाम को होश के नाखून लेने चाहिए, इन चीज़ों से बाज आना चाहिए। और मैं कहना चाहूँगा कि किसी भी पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, कभी भी नेक्स्ट आइंदा किसी भी सीनियर बंदा हो, कोई पीटीआई का हो, पीएमएलएन का हो, पीपल्स पार्टी का हो, किसी के ऊपर भी जूता फेंकने से पहले या इस तरह की हरकत करने से पहले सौ दफ़ा सोचे, बल्कि ये करे ही ना, सोचना तो बहुत दूर की बात है। इस हवाले से जो भी आप सोचते हैं समझते हैं, कमेंट सेक्शन में अपनी राय के इज़हार ज़रूर दीजिए। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन लाजमी दबा ले ताकि मज़ीद वीडियोस हम आप तक पहुँचाते रहें। अनटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।